तो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel Abhipsa education for excellence के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों, जैसे कि आप सभी लोगों को याद है भाई कि हमने अपने परीक्षा पर अंतिम प्रहार करना स्टार्ट कर दिए हैं और आज की इस क्लास में सुबह छह बजे मैंने आपको दो अध्याय के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैं दे चुका हूं। वापस से शाम के चार बजे वाली क्लास में, यानी कि अभी की क्लास में मैं अगले दो चैप्टर के आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताने वाला हूं। तो बच्चों आ जाइए मेरे साथ जुड़ जाइए और आज के इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बच्चों, हम कर रहे थे अपने परीक्षा पर अंतिम व्यवहार, क्योंकि आप एक परीक्षार्थी नहीं हो, आप क्या हो बच्चों, एक योद्धा हो। और योद्धा, योद्धा आप हो और आपको किस पर प्रहार करना है? सर हमें परीक्षा पर प्रहार करना है, परीक्षा पर खोपड़ी पर छेद कर देना है, उसको छल्ली छल्ली कर देना है, परीक्षा पे पेपर पर अपना झंडा गाड़ कर आना है, एकदम हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करके आना है। और टॉप करने से इस बार कोई भी नहीं रोक सकता हमें, कोई भी नहीं रोक सकता। इसी दृढ़ निश्चय के साथ आप अगर अपने परीक्षा हॉल में उतरोगे ना तो बिल्कुल आपको सफलता मिलने वाली है। ठीक है बच्चों, चलिए तो ये होने वाला अंतिम प्रहार का लेक्चर नंबर फाइव, जो कि मैं आपको तारीख छह में देने वाला हूं शाम चार बजे। ठीक है, शाम के चार बजे आप ये वीडियो देख रहे होंगे। अब यहां पर अगले दो चैप्टर के हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं। कौन कौन से चैप्टर बच्चों? तो आपका अध्याय सात और सर ये अध्याय आठ, दोनों अध्यायों को मैं एक साथ आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताने वाला हूं। तो बच्चों हम यहां पर अध्याय सात के, जो कि आपका ग्राफ है, ग्राफ से संबंधित मैंने यहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सिलेक्ट करके रखा हुआ है, उसका पिटारा मैं खोलने वाला हूं और ये आपका पिटारा खुल चुका होगा, ये आपका पिटारा खुल चुका है। ये बच्चों आपका कौन से अध्याय से है? सर ये हमारे अध्याय ना, अध्याय कौन सा बच्चों? अध्याय सात। अध्याय सात कौन सा है? आपका आलेख है। अध्याय सात है आलेख, जिसे हम english में ग्राफ भी बोलते हैं। याद रखना बच्चों कि इस अध्याय से आपको एक ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो कि चार नंबर के लिए होता है। यहां से एक्चुअली दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसमें से एक क्वेश्चन के ही आपको आंसर देना होता है, क्योंकि जो चार नंबर वाले क्वेश्चन होते हैं ना, वे क्या होते हैं, वे अब वो होते हैं अथवा वाले क्वेश्चन होते हैं, यानी कि दोनों में से किसी एक का ही प्रश्न का उत्तर देना है, दोनों को नहीं देना। होशियारी नहीं मानना है कि सर हमें तो अच्छे से भाई दोनों क्वेश्चन का आंसर आता है, हम दोनों को लिखेंगे ताकि एग्जामिनर हमें ज्यादा नंबर मिलेगा। ऐसा नहीं करना भैया, टाइम वेस्ट नहीं करना है, जितना बोला जाए उतना ही काम करना है। एक प्रश्न सॉल्व करने के लिए कहा गया है तो एक ही करना, दोनों को क्यों करोगे भाई, दोनों को क्यों करोगे? ठीक है, चलिए तो देखिए बच्चों, मैंने यहाँ पर उस क्वेश्चन को लिया हुआ है जो मैंने मिशन 2023 के अंतर्गत करा कर रखा होगा, ठीक है। मैंने इन सभी प्रश्नों को मिशन 2023 के अंतर्गत अच्छे से आपको समझा दिया है। यहाँ पर वापस से मैं नहीं समझाऊंगा बच्चों, बहुत टाइम वेस्ट लगेगा, बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा, आपके पास इतना समय नहीं है कि इसको आप दो दो बार देखो। तो उससे अच्छा यह है कि मैं यहां पर जो क्वेश्चन लिया हुआ हूं ना, इसका, इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाकर आप इन प्रश्नों को पहले पढ़ेंगे। टोटल बच्चों मैंने यहां पर अध्याय तीन, अध्याय सात से तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को रखा हुआ है, लेकिन, लेकिन यूट्यूब सीरीज में यहां पर आपको पांच से छह क्वेश्चन दिख जाएंगे। पहले आप इन तीनों प्रश्न की तैयारी करेंगे क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर समय मिल जाएगा तो बाकी के क्वेश्चन को भी तैयारी करना है। अगर आपको वीडियो देखकर पढ़ना है तो वैसा भी पढ़ सकते हैं। अगर किसी बच्चों को लगता है कि सर आप इसका बस सोल्यूशन दे दो हम उसको पढ़ लेंगे, तो उसका भाई जुगाड़ भाई हमारे पास है, मैं उसका सोल्यूशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। मजे से इसको डाउनलोड करिए, प्रिंट आउट निकालिए, या फिर मोबाइल में देखकर बिना नेट ऑन के, बिना यूट्यूब चालू करे आराम से इसको आप पढ़ सकते हैं। तो दोनों प्रकार के मेरे प्यारे बच्चों इसको आप पढ़ सकते हो, ठीक है। मैं एक भी प्रश्न का बच्चों यहां पर आंसर नहीं बताऊंगा क्योंकि फालतू का टाइम वेस्ट हो जाएगा आपका भी मेरा भी, क्योंकि इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को मैंने यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत बहुत अच्छे से एकदम डिटेलिंग में बताया हुआ है, आपको लिंक उसका मिल जाएगा, वहां से इसको देख लेना है। तो ये प्रश्न क्रमांक एक, प्रश्न क्रमांक दो और ये आपका आ चुका प्रश्न क्रमांक तीन। कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं आता है, ना एक नंबर के लिए, दो नंबर के लिए, ना तीन नंबर के लिए, एक ही प्रश्न आता है अध्याय से चार नंबर के लिए, वो भी अथवा में रहेंगे। तो दो प्रश्न होंगे, उसमें किसे, किसी एक का ही आपको आंसर लिखना होगा। बिल्कुल सर, आपने तो यहां पर अध्याय सात का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बता दिया। अब बारी आती है अध्याय आठ की। किसकी सर? अध्याय आठ की बारी आती है, जो कि क्या है, banking एवं कराधान। और banking एवं कराधान में बच्चों मैंने आपको मिशन 2023 में बताया हुआ था कि यहां से कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो यहां पर अध्याय आठ के मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पिटारा खोलने से पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट, कुछ फॉर्मूले के बारे में बताऊंगा, जो कि मैंने यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत भी बताया हुआ है। यहां पर फिर से हम एक बार उसको डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, तो बच्चों यहां पर देखिए अध्याय आठ जो कि आपका banking एवं कराधान है, वहां पर आपको तीन प्रकार के खातों के बारे में पढ़ने को मिलता है। सर कौन कौन से तीन प्रकार का खाता है? तो पहला आपका आता है बचत खाता। क्या बच्चों? बचत खाता होता है। अगर कोई बच्चा मेरे शकल से इरिटेट हो गया होगा कि सर ये बार-बार आ जाते हैं, तो प्लीज बच्चों कुछ ही दिन की बात है, मेरे को, मेरे को देख लो, जितना भी इरिटेट होते हो कर लो, एग्जाम के बाद तो बिल्कुल भाई आपको, आप मुझे देखने वाले नहीं हो, तो क्या दिक्कत है, कुछ दिन मेरे को झेल लो ना, पढ़ लो अच्छे से, पढ़ लो, ठीक है, पढ़ लो भाई, आ जाओ।
तो सर आप बचत खाता के बारे में क्या कहना चाहोगे? तो बचत खाता के बारे में एकदम सिंपल सा बात होती है सर कि आप इसमें कभी भी पैसा डाल दो, कभी भी पैसा निकाल दो, कितना भी पैसा आप इसमें डाल सकते हो, निकाल सकते हो। जरूरी नहीं है कि आप इस तारीख को ही जमा करोगे, इस तारीख को ही निकालोगे, इतना ही रुपया निकालोगे, इतना रुपया जमा करोगे, ऐसी कोई बात नहीं होती, कोई बाध्यता नहीं होती है सर। इसको हम बोलते हैं बचत खाता या फिर सेविंग अकाउंट, जिसे हम english में अच्छे से बोलते हैं। ठीक है सर, चलो सर दूसरे प्रकार के खाता के बारे में बताना चाहोगे? बिल्कुल बताएंगे सर। दूसरे प्रकार का जो खाता होता है ना भैया, ये होता है आवर्ती जमा खाता। एकदम डिटेलिंग में पढ़ना है तो आपको जाना है यूट्यूब सीरीज में, ठीक है। आवर्ती जमा खाता जो प्लेलिस्ट बनी हुई है वहां पर जाकर इसको एकदम डीप में पढ़ सकते हो, ठीक है बच्चों। चलिए सर, ये आवर्ती जमा खाता के बारे में कुछ कमेंट करना चाहोगे? बिल्कुल करेंगे। देखो आवर्ती जमा खाता में क्या होता है, एक निश्चित राशि को एक निश्चित समय तक जमा करते हो। मान लो कि आप सौ रुपए को हर महीने जमा कर रहे हो किसी भी बैंक में, तो वो क्या कहलाएगा आपका सर? आवर्ती जमा खाता कहलाएगा। इसमें यह बाध्यता होती है कि आप कभी भी पैसा नहीं निकाल सकते हो, वह जब निश्चित समय पूरा हो जाएगा तब आप उस पैसे को निकाल पाओगे। अगर दोनों खाता में अगर कंपेयर करें तो बच्चों आपको जो ब्याज मिलता है ज्यादा वो कौन से खाते में मिलता है सर? आवर्ती जमा खाते में मिलता है। सर दो प्रकार के खाते के बारे में आपने बता दिया, तीसरे प्रकार के बारे में कब बताओगे? भैया आज बताऊंगा, आज ही बताऊंगा, आ जाओ देख लो। सर तीसरे प्रकार के खाता क्या होता है सर? ये आ, ये होता है सावधि जमा खाता, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट जिसे हम बोलते हैं सावधि जमा खाता। क्या? सावधि जमा खाता। सर सर इसके बारे में कुछ कमेंट करना चाहोगे? बिल्कुल करेंगे। देखो सावधि जमा खाता में क्या होता है, एक मुश्त राशि को, एक मुश्त राशि को एक निश्चित समय के लिए आप जमा कर देते हो। जबकि आवर्ती जमा खाता में मैंने क्या कहता है, एक निश्चित राशि को एक निश्चित समय तक आप जमा करते हो, हर महीने जमा करते हो। मान लो दो सौ रुपए को, सौ रुपए को हर महीने जमा करते जाओगे, एक साल तक, दो साल तक, छह साल तक, जितना भी आप टाइम फिक्स किए रहेंगे। लेकिन सावधि जमा खाता में क्या होता है बच्चों, एक मुश्त राशि को, मान ले कि आपके पास एक लाख रुपए है, उस एक लाख रुपए को आपने पूरे एक साल के लिए या फिर दस साल के लिए, फिर बीस साल के लिए फिक्स्ड करा देते हो, निश्चित करा देते हो, तो सर वो हमारा कहलाता है सावधि जमा खाता। अगर तीनों में कंपेयर करेंगे कि सर सबसे ज्यादा जो ब्याज हमें किसमें मिलेगा बच्चों, तो सबसे ज्यादा जो ब्याज मिलने वाला है वो आपका सावधि जमा खाता में मिलता है। कारण क्या है बच्चों कि आपके जो आपके द्वारा जो जमा किया गया पैसा है इसको बैंक वाला क्या करता है भैया, वो तो लगाएगा बड़े कामों में, किसी बिजनेसमैन को देगा, किसी उद्योगपतियों को देगा या फिर किसी और कामों में लगाएगा। इससे बैंक वाले को होता है प्रॉफिट। क्या होता है? प्रॉफिट होता है। तो प्रॉफिट के बेस में ही वो आपको ब्याज देता है। तो सावधि जमा खाता में आपने फिक्स्ड करा दिया कि भैया आप अपने एक लाख रुपए को पांच साल तक तो निकाल नहीं सकते हो, तो पांच साल के लिए बैंक वाला आपके पैसे को किसी बड़े काम में लगाएगा जिससे उनको प्रॉफिट ज्यादा होगा, उनको प्रॉफिट ज्यादा हो रहा है तो आपको ब्याज भी वो ऑब्वियसली ज्यादा ही देने वाला है। तो सबसे ज्यादा जो ब्याज मिलता है, एक क्वेश्चन एक साल पूछ लिया गया था कि तीनों में, तीनों में सबसे ज्यादा जो ब्याज आपको किसमें मिलता है, तो सर हमें मिलता है सावधि जमा खाता में, ठीक है। एकदम डीप में पढ़ना है तो आपको प्लेलिस्ट का मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहां पर जाइए, अध्याय आठ का मैंने तीन वीडियो अपलोड करवाए हुए हैं। पहले वीडियो में हमने बेसिक कॉन्सेप्ट को सीखा और साथ ही साथ हमने वहां पर एक नंबर वाले क्वेश्चन के बारे में अच्छे से डिस्कशन किया है। जितने भी अध्याय है बच्चों, वहां पर मैंने आपको सबसे शुरू वाले क्लास में एक नंबर वाले प्रश्नों की तैयारी करा कर रखा हुआ है। हर एक वीडियो को आपको देखना है, सोलह के सोलह वीडियो को आपको देखना है। पहले पहले वीडियो में सब में मैंने आपको एक नंबर वाले क्वेश्चन के बारे में बताया हुआ है, क्योंकि मैं इस, इस मिशन में अंतिम प्रहार में मैं आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में नहीं बता रहा हूं, क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूं, हाँ लेकिन कॉन्सेप्ट बता रहा हूं। कॉन्सेप्ट अगर आप सीख पा रहे हैं तो बिल्कुल आपके एक नंबर वाले क्वेश्चन सही होने वाले हैं। फिर भी आप मिशन 2023 के अंतर्गत जितने भी वीडियो बने हुए हैं एक बार उसको देख लेना है, पढ़ लेना है, ठीक है। चलिए सर, तीन प्रकार के खातों के बारे में बता दिया, ठीक है, बता दिया। अब यहां पर एक बात ध्यान रखना बच्चों कि मान लो कि आपने हर महीने, मान लो कि आपने हर महीने पूरे दो साल तक, पूरे दो साल तक सौ सौ रुपए जमा कर रहे हैं, तो क्या होता है, कैसे क्वेश्चन आता है कि यहां पर हम ब्याज की गणना कैसे करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन बच्चों की, क्या बोला मैंने, आप हर हर महीने दो दो सौ रुपया फिर सौ सौ रुपया दो साल तक जमा कर रहे हो, तो सर ब्याज की गणना कैसे करेंगे, ब्याज हमें कैसे मिलेगा। तो आवर्ती जमा खाते में बच्चों याद रखना है, सर ब्याज की गणना हम कैसे करते हैं। तो ब्याज को बच्चों हम बोलते हैं इंटरेस्ट का आई आ चुका बराबर। देखो इसका फॉर्मूला मैं लिखने जा रहा हूं, एक बार तो इसी फॉर्मूले को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ने पूछ लिया था, तो फॉर्मूला को भी याद रखना है। सर ब्याज आई बराबर ये होता है P into R divided by, sir ये होता है हंड्रेड इंटू वन अपॉन ट्वेल्व होता है। सर ये वन अपॉन ट्वेल्व क्यों किए, क्योंकि भैया हमें पता है कि एक साल में बारह महीने होते हैं। ये एन लिखेंगे, फिर लिखेंगे एन प्लस वन और इसको दो देंगे दो से भाग और बड़े वाले ब्रैकेट को करेंगे सर क्लोज। बिल्कुल सर इस फॉर्मूले की मदद से हम आवर्ती जमा खाता में ब्याज की गणना करते हैं। जहां पर सर ये पी क्या है, आर क्या है, एन क्या है, कुछ समझ नहीं आ रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं सर, मैं बैठा किस लिए हूं, मैं बैठा किस लिए हूं, मैं बैठा नहीं एक्चुअली मैं खड़ा हूं, ठीक है। तो मैं खड़ा क्यों हूं, इसको बताने के लिए, इसको बताने के लिए सर यहां पर पी ना, यहां पर जो पी है, ये पी जो है आपका कहलाता है मूलधन। अब अगर आप हर महीने, हर महीने सौ सौ रुपए आप जमा कर रहे हो अपने खाते पर, तो वो आपका सौ रुपए आपका क्या कहलाएगा बच्चों, मूलधन कहलाएगा, जिसे हम english में प्रिंसिपल भी बोलते हैं। ये स्कूल वाला प्रिंसिपल नहीं है, ये मूलधन वाला प्रिंसिपल है, ठीक है बच्चों। सर हमने पी को समझ लिया कि मूलधन है सर, अच्छे से, ठीक है। सर यहां पर ये छोटा वाला आर के बारे में कमेंट करोगे, बिल्कुल करेंगे। तो आर क्या है, सर आर क्या है? तो भैया बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि आर क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है सर, दर है। क्या है? दर है कि आप कितने परसेंट में पैसा जमा कर रहे हो, पांच परसेंट, छह परसेंट, दस परसेंट, कितना परसेंट आपको दिया जा रहा है ब्याज, तो आपका ये कहलाता है सर दर कहलाता है। सर एन के बारे में कुछ नहीं कहोगे, इसके बारे में क्यों कुछ नहीं कहूंगा? अच्छा कहूंगा। तो एन बराबर, सर ये एन क्या होगा? एन होगा मासिक किस्तों की संख्या। क्या बच्चों मैंने क्या बोला सर, एन क्या है? मासिक किस्तों की संख्या है, मासिक किस्तों की संख्या। थोड़ा सा और इसको डील में बता दोगे सर? बिल्कुल बता देंगे। ये लिखा क्यों नहीं रहा है? हाँ लिखाया, मासिक किस्तों की संख्या। सर एन के बारे में थोड़ा सा और डीप में बता दूंगा ना, ठीक है, बिल्कुल बता देते हैं सर। ये एन बराबर तो आपने लिख दिया मासिक किस्तों की संख्या। तो मैंने कहा था बच्चों, एग्जांपल दिया था कि आप हर महीने सौ सौ रुपए पूरे दो साल तक जमा कर रहे हो, तो मासिक किस्तों की संख्या कितनी हो जाएगी? आप मुझे बता दो कि एक साल में, एक साल में कितने महीने होते हैं? तो कौन बच्चा नहीं बता पाएगा कि सर एक साल में बारह महीने होते हैं और हम दो साल तक जमा कर रहे हैं, तो एक साल में बारह महीने, तो दो साल में कितना हो जाएगा उसका डबल, सर चौबीस महीने हो जाएगा। तो इस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं मासिक किस्तों की संख्या को। I hope ये आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिर भी कुछ भी डाउट होता है आपके दिमाग में, दिल में, जहां पर भी आपके ख्याल आते हैं कि मुझसे कुछ पूछना है सर, बिल्कुल पूछ डालो। कमेंट बॉक्स इसीलिए बना हुआ है कि आप कुछ पूछो और उसका मैं आंसर दूं, इसका आप यूटिलाइज करना सीख जाओ, ठीक है। चलो सर आपने मासिक किस्तों की संख्या कह दिया, ठीक है, ये तीनों चीज हम निकाल लेंगे, यहां पर वैल्यूज पुट कर देंगे और ब्याज की गणना कर देंगे। अभी मैं बताने वाला हूं क्वेश्चन कैसे आएगा, कैसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से बनेंगे, इसके बारे में चर्चा करने वाले। बस धैर्य, धैर्य बनाकर सुन तो लो भैया, सुन तो लो। चलो ठीक है, आगे सर यहां पर आवर्ती जमा खाता को समझ ले कि ब्याज की गणना हम ऐसे करते हैं। सर इसके बारे में कुछ कमेंट नहीं करोगे क्या, सावधि जमा खाते में कैसे हम ग-, पैसा निकालेंगे? तो बच्चों यहां पर, यहां पर आपको एक चीज ध्यान रखना है, क्या क्या चीज ध्यान रखोगे, ठीक है, आ जाओ देखो। तो बच्चों सावधि जमा खाता में अगर आपको निकालना है मिश्र धन, आपने कक्षा नौवीं में पढ़ा हुआ है एक अध्याय, कौन सा, राशियों की तुलना करना, आपको याद है कि नहीं? मुझे मतलब भैया मुझे तो हर चीज याद है क्योंकि मैं नौवीं और दसवीं दोनों क्लास को पढ़ाता हूं, तो मुझे याद है कि आपने, आपने कक्षा नौवीं में अध्याय सात में राशियों की तुलना में पढ़ा हुआ मिश्र धन की गणना करना। तो सावधि जमा खाता में हम मिश्र धन की ही गणना करते हैं, सावधि जमा खाता में हम मिश्र धन की ही गणना करते हैं। तो सर मिश्र धन का निकालने का कोई फॉर्मूला होता है क्या? बिल्कुल बच्चों ये होता ही है। सर ये मिश्र धन क्या होता है? तो मिश्र धन क्या होता है, चलो इसके बारे में हम पहले दो मिनट समझ लेते हैं। देखो मान लो बच्चों आपने किसी को उधारी दिया, मान लो आपने किसी अपने दोस्तों को, फैमिली वाले को, किसी, किसी भी आस पड़ोस को, किसी भी को भी देते रहते हो। अरे आप नहीं दोगे तो आपके घर वाले देंगे ना यार, समझते नहीं हो, ठीक है भाई आपके पास नहीं है तो आपके घर वाले देते होंगे ना, मानने में दिक्कत क्या, गणित वाले मानेंगे ही, ठीक है। तो मान ले कि आपके घर वाले ने या फिर आपने किसी अपने दोस्त यार को एक हजार रुपया उधारी दिया, कितना, एक हजार रुपया उधारी दिया।
एक साल बाद वह बंदा जो है वो आपका पूरा मूलधन वापस करेगा, यानी कि एक हजार रुपये वापस करेगा, और जिस रेट पर आपने उसको दिया होगा, ब्याज लगाया होगा, तो वहां पर जितना ब्याज बनेगा वो भी उसको जोड़कर देगा। मान लो कि एक हजार रुपए का एक साल में दो सौ रुपए ब्याज बना, तो एक साल बाद, एक साल बाद आपका जो दोस्त है, वो बंदा जो है आपको बारह सौ रुपए देने वाला है। कितना भैया? बारह सौ रुपए सर देने वाला है। तो ये बारह सौ रुपए ही आपका क्या कहलाता है सर? ये कहलाता है मिश्र धन, जहां पर आपका मूलधन और आपका जो ब्याज है ये दोनों इसमें जुड़ा हुआ होता है। तो मिश्र धन में क्या होता है कि मूलधन और ब्याज दोनों जुड़े हुए होते हैं। बिल्कुल सर, मिश्र धन ऐसे निकालते हैं। तो बच्चों मिश्र धन को हम ए से प्रदर्शित करते हैं, तो ए बराबर सर मिश्र धन को कैसे निकालते हैं, इसको भी इजी तरीके से निकालते हैं। सर ये होता है पी, बड़ा वाला लगाते हैं ब्रैकेट, फिर यहाँ पर लिखते हैं one plus R divided by hundred, और यहाँ पर बड़े वाले ब्रैकेट को किए क्लोज, और यहाँ पर ऊपर तरफ, ऊपर तरफ लिखते हैं एन, ऊपर तरफ क्या लिखते हैं बच्चों, एन लिखते हैं। बस ये छोटू सा फार्मूला, ये छोटू सा फार्मूला आपने याद कर लिया तो आवर्ती जमा खाता या फिर सावधि जमा खाता, जहां से क्वेश्चन पूछे आपको इजीली फाइंड कर लोगे। सर यहां पर पी के बारे में कुछ कमेंट नहीं करोगे क्या? पी के बारे में मैंने ऑलरेडी कमेंट कर दिया कि सर क्या है, ये मूलधन है, प्रिंसिपल है, बिल्कुल चिपका दो, लिखना तो सिर्फ लिख दो, तो लिखना तो यहां पर लिख दो भैया, क्या दिक्कत है, लिख दो ना यार एक बार, क्या दिक्कत है, आ जाओ। तो सर यहां पर जो पी है ना, पी जो है वो आपका मूलधन कहलाएगा। आपने एक हजार रुपया अपने दोस्त को, अपने दोस्त को पूरे एक साल के लिए, या फिर चलो आपके पास एक लाख रुपया है, एक लाख रुपया उसको आपने फिक्स्ड करा दिया, फिक्स्ड करा दिया कि भैया मुझे इस पैसे की पांच साल तक जरूरत नहीं पड़ने वाली है, तो अपने आप बैंक में अच्छे से गए, बोल दिया बैंक वाले को कि एक लाख रुपए को मुझे पांच साल के लिए फिक्स्ड कराना है, तो वो एक लाख रुपए ही आपका क्या कहलाता है, मूलधन कहलाता है। सर ये कहलाता है हमारा पी कहलाता है। सर यहां पर आर के बारे में कुछ कमेंट करोगे क्या? बिल्कुल करेंगे। तो सर यहां पर आर जो है ना, ये जो आर है वो आपका दर कहलाता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? रेट ऑफ इंटरेस्ट कहलाता है। पांच परसेंट, दस परसेंट, छह परसेंट, जितने परसेंट आपको बैंक वाला देता है, या फिर आप किसी को बोलते हो कितना परसेंट मैं लूंगा करके, तो वही आपका क्या कहलाता है बच्चों, ये कहलाता है सर दर कहलाता है। सर यहां पर एन के बारे में कुछ कहोगे क्या? यहां पर आवर्ती जमा खाता में एन बराबर मैंने क्या बोला था सर, मासिक किस्तों की संख्या बोला था, क्योंकि आवर्ती जमा खाता में हम हर महीने जमा करते भैया, इसलिए मासिक किस्तों की संख्या कहा था। लेकिन यहां पर एन के बारे में मैंने क्या कहा था, सावधि जमा खाता में हम क्या करते हैं, एक मुश्त राशि को एक निश्चित समय के लिए जमा करते हैं। मान लो कि आपने एक लाख रुपए को पूरे पांच साल के लिए जमा कर दिए, तो एन बराबर क्या है, एन बराबर यहां पर क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा समय। एन बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, समय हो जाएगा। यहां पर जब एन का मान आपको दिया जाएगा पांच वर्ष, तो एन बराबर पांच ही रखना है। आवर्ती जमा खाता में अगर बोल दे कि पांच साल बाद, पांच साल बाद या फिर पांच वर्ष पश्चात कितनी धनराशि प्राप्त होगी, तो वहां पर एन बराबर पांच नहीं रखोगे, क्योंकि आवर्ती जमा खाता में आप क्या करते हो, हर महीने जमा करते हो, इसलिए बारह पंचे साठ हो जाएगा पांच साल में। पांच साल में कितने मासिक किस्त हो जाएंगे सर? ये हो जाएगा साठ। ये दोनों में डिफरेंस होने वाला है। एन का मान दोनों में अलग अलग रखना, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, कोई बच्चा कंफ्यूज नहीं होगा। अगर कोई भी कंफ्यूज होता है बिल्कुल बिल्कुल पूछ डालो, पूछ डालो, कमेंट बॉक्स इसलिए बना हुआ है, इसका उपयोग करना। आप लोग कमेंट नहीं करते भैया, कमेंट किया करो ना, कमेंट करोगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा और आप लोगों का भी डाउट जो है क्लियर होगा। चलो इसको बढ़िया से बड़ा सा ब्रैकेट, यहाँ पर ये बॉक्स, ये बॉक्स में पैक करते हैं। ये खजाना, ये खजाना, खजाना को जैसे हम बॉक्स में पैक करके रखते हैं ना, तो ये सूत्र हमारा खजाना है, ये खजाना बच्चों, इसको हमने यहाँ पर एक बॉक्स में पैक कर दिया बहुत बेहतरीन तरीके से। अब इसी से रिलेटेड, इसी से रिलेटेड पांच नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछता है। मैंने यूट्यूब सीरीज में बताया हुआ है कि पांच नंबर के लिए तीन टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पहला आवर्ती जमा खाता से, दूसरा सावधि जमा खाता से, और एक आता है तीसरा आपका आयकर की गणना करने से संबंधित। सबसे जो लेंदी होता है बच्चों, देखो पांच नंबर वाला जो क्वेश्चन रहेंगे वो आपके कैसे आएंगे सर? ये अथवा वाले रहेंगे, अथवा वाले रहेंगे। तो यहां पर देखो एक क्वेश्चन तो फिक्स है कि आयकर की गणना करने से ही आने वाला है पांच नंबर के लिए, आयकर की गणना करने से पांच नंबर के लिए क्वेश्चन आने वाला है। एक जो क्वेश्चन रहेगा अथवा में वो आवर्ती जमा खाता से रहेगा या फिर सावधि जमा खाता से रहेगा। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है बच्चों, आप आवर्ती जमा खाता या फिर सावधि जमा खाते वाले क्वेश्चन को ही बनाओ, क्योंकि अगर आप आयकर की गणना करना स्टार्ट किए तो आपके, आपके पंद्रह से बीस मिनट चले जाएंगे, जबकि आवर्ती जमा खाता और यहां पर सावधि जमा खाता में आप सॉल्व करोगे तो पांच मिनट में क्वेश्चन का काम तमाम हो जाएगा। पांच मिनट में, तो पांच मिनट ज्यादा अच्छा है कि पंद्रह मिनट ज्यादा अच्छा है? दोनों में सेम नंबर मिलेंगे, बस आयकर की गणना करने वाले में बहुत लंबा चौड़ा आपको लिखना होता है, कैलकुलेशन वगैरह कुछ नहीं होता है, बस लंबा चौड़ा आपको हिंदी में लिखना होता है। कैसे सॉल्व करते हैं आपका यूट्यूब सीरीज जो है दो हज़ार तेईस बना हुआ, वहां पर आप जाकर बिल्कुल देख सकते हो। लेकिन मैं फिर से बोल रहा हूं, अगर अथवा में आया है आयकर की गणना करना तो उसको पहले इग्नोर करो, पहले आप आवर्ती जमा खाता या फिर सावधि जमा खाता के संबंधित जो क्वेश्चन रहेंगे उससे पहले हल करो। अगर नहीं बनता है तब के केस में आपको आयकर की गणना करना है। सबसे जो ज्यादा इजी बनता है ये दोनों प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है सर, यहां पर हमने सारे फॉर्मूले को देख लिया। अब, अब वो घड़ी आ चुकी है जिसके लिए मैं यहां पर रोज आता हूं, जिसके लिए यहां पर मैं रोज आता हूं और मेरा चेहरा देख देख कर आप हो चुके हैं बोर। बिल्कुल बोर हो या फिर कुछ भी हो, कुछ ही दिन की बात है, देख देख के बोर भी हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। अब वह घड़ी आ चुकी है जहां पर मैं आपको अध्याय आठ के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को दिखाने वाला हूं। तो चलिए, ये खुल चुका है, खुल जा सिम सिम सर, ये खोल दिए आपने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पिटारा। देख लो फटाफट फटाफट बेहतरीन तरीके से स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, खींच ले फोटो। चलो सर, ये कौन सा अध्याय का है? अरे भैया अभी तो बताया ना, अध्याय आठ का है। अध्याय आठ का छापो, छापो यहाँ पर। सर ये अध्याय आठ का है, अध्याय आठ। अब अध्याय आठ का नाम मैं पूछ देना, अध्याय आठ banking एवं कराधान, मैं ही बता दे। चलो अध्याय आठ का है, अध्याय आठ, ठीक है बच्चों। चलो बिल्कुल फटाफट यहां पर चार आपको क्वेश्चन दिख रहे होंगे, चार क्वेश्चन दिख रहे होंगे। और क्वेश्चन है क्या?
चार ही है ना, चार नहीं पांच, पांच क्वेश्चन है, पांच क्वेश्चन है बच्चों, मात्र पांच क्वेश्चन। फिर thank you आ गया, फिर खत्म नहीं हुआ ना, खत्म नहीं हुआ। तो देखो यहां पर पांच क्वेश्चन मैंने लिया हुआ है, जो कि, जो कि कौन से अध्याय से सर, ये अध्याय आठ से होने वाला है। प्रश्न क्रमांक एक, प्रश्न क्रमांक दो, प्रश्न क्रमांक तीन, प्रश्न क्रमांक चार, और ये लास्ट जो क्वेश्चन है प्रश्न क्रमांक पांच, यही सबसे लेंथी क्वेश्चन है। यही इसको बनाने में ना, इसको बनाने में पंद्रह मिनट लग जाएगा, पंद्रह मिनट लगता है इसको बनाने में। जब मैंने इसको बनाया था आपको समझा समझा के ना, तो मेरे को तो एक खुद तीस मिनट अकेला लग गया था, तीस मिनट लगा, लगा दिए थे बनाने में। अगर आप लोग सॉल्व करोगे तो उसका आधा समय बिल्कुल लगेगा, पंद्रह मिनट लगेगा। जबकि बाकी के क्वेश्चन को बनाओगे तो एक एक क्वेश्चन आपके पांच पांच मिनट के हैं, पांच पांच मिनट के, तो पांच मिनट ज्यादा अच्छा है कि पंद्रह मिनट ज्यादा अच्छा है, ठीक है। नंबर तो सब मिलने वाला है, तो सर हम पांच मिनट में पांच मिनट वाले क्वेश्चन को बनाएंगे। तो बिल्कुल यहां पर स्क्रीनशॉट ले लो। अब इस क्वेश्चन के लिए आपको कहां से पढ़ना है, अगर वो बच्चा जो केवल यूट्यूब देखकर पढ़ना चाहता है, क्योंकि वो यूट्यूब देखकर ज्यादा अच्छे तरीके से समझता है, तो उन बच्चों के लिए मैं कहूंगा कि इस क्वेश्चन को मैंने मिशन दो हज़ार तेईस के अंतर्गत करा कर रखा हुआ है। मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पर आप क्लिक करते ही कहां पर पहुंच जाओगे, इस क्वेश्चन में पहुंच जाओगे, इस क्वेश्चन में पहुंच जाओगे। उस क्वेश्चन को पढ़ लो, देख लो, समझ लो। वह बच्चा जो केवल और केवल स्टडी मटेरियल देखकर पढ़ना चाहता है, क्योंकि एग्जाम के टाइम में उनके घर वाले फोन अलाउ नहीं कर रहे हैं, तो उन बच्चों के लिए भी सॉल्यूशन है कि आपको मिल जाएगा क्या, नोट्स मिल जाएगा, स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। जो क्वेश्चन यहां पर लिखा हुआ है इसी क्वेश्चन का सॉल्यूशन, वो भी हैंड रिटर्न मेरे द्वारा स्वयं हल किया हुआ आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वहां पर बिल्कुल जाइए, डाउनलोड कीजिए और मजे से पढ़िए, आराम से पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं होने वाली, आपका हंड्रेड में हंड्रेड नंबर आने वाला, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूं, ठीक है। चलो बिल्कुल ये पांच क्वेश्चन हो चुके हैं और यहां पर बच्चों मैं एक भी क्वेश्चन का आंसर नहीं बताऊंगा यार। अगर बताऊंगा भैया तो यहां पर बता रहा हूं, फिर वहां जाकर मिशन दो हज़ार तेईस में देखोगे तो मतलब ही क्या हुआ दो दो बार बताने से, ठीक है, दो बार नहीं करेंगे बच्चों। याद रखना यहां पर जो मैं क्वेश्चन लिया हूं, मात्र पांच क्वेश्चन लिए हूं अध्याय आठ में, जबकि, जबकि वहां पर आपको अध्याय आठ के ना तीन पार्ट में वीडियो मिलेंगे। पहले नंबर के पार्ट को देखना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि वहां पर बेसिक कॉन्सेप्ट है, साथ ही साथ, साथ ही साथ मैंने आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कराया हुआ है। यहां पर जो भी क्वेश्चन लिया है सारे के सारे डिस्क्रिप्टिव टाइप के हैं, तो आपको प्रत्येक अध्याय के जो पहला वीडियो गया हुआ, भाग एक वाला वीडियो गया होगा, जहां पर मैं आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में बताता हूं, उसको देखना ही है। उसके बाद यहां पर जो क्वेश्चन लिखा गया है उसी उसी क्वेश्चन को उस वीडियो में जाकर देखना है, अगर टाइम मिल जाता है तो बिल्कुल आपको ये पढ़ लेना है। बिल्कुल टाइम मिलने वाला है, आपके पास पांच पांच दिन समय है, पांच पांच दिन समय है, बिल्कुल आपके पास टाइम मिलने वाला है। अच्छे से पढ़िए, मजे से पढ़िए, जबरदस्त तरीके से पढ़िए, ठीक है। चलो तो ये पांच क्वेश्चन हो चुका, बिल्कुल आपने इसको स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ये मा-, मानकर चलने वाला हूं, नहीं भी लिए होगे तो इसका पीडीएफ के फॉर्म में आपको मैं दे दूंगा, या फिर आपको नहीं मिलता, अगर किसी बच्चे को अगर किसी बच्चे को दिक्कत हो रही है कि सर हमें लिंक नहीं मिल रहा है, इसका सॉल्यूशन का जो नोट्स है आप जो हैंड रिटन देने वाले थे वो नहीं मिल रहा है, तो उन बच्चों से मैं कहूंगा कि हमारा जो नंबर है, हमारा जो नंबर है Abhipsa का ऑफिस वाला जो नंबर है, उस पर बिल्कुल आप एक बार फोन कर दो या फिर व्हाट्सअप मैसेज कर दोगे, आपको नंबर पर, आपके पर्सनल नंबर पर भेज दिया जाएगा जो मेरे द्वारा हैंड रिटन नोट्स होगा ना उसको भेज दिया जाएगा, बड़े आराम से आप पढ़ सकते हो, किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आने दूंगा मैं अपने बच्चों पर, ठीक है। चलिए तो बच्चों आज के इस क्लास को यहीं पर खत्म करना चाहूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग मेरे से हो चुके हो बोर, भगाना चाहते हो, इसलिए मैं खुद ही जाना चाहता हूं। आप लोग बोल दो उससे अच्छा मैं ही चल जाता हूं भैया। आज की इस क्लास को हम यहीं पर ओवर करते हैं। छह तारीख वाली क्लास में मैंने आपको दो वीडियो दिया हुआ है, चार चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बता दिया है। अब बारी आती है सात तारीख की, जहां पर आपको होलिका दहन भी करना है और साथ ही साथ आपको चार चैप्टर को भी पढ़ना है। मैं बार बार बोल रहा हूं, सात चार चैप्टर आपको दस घंटा ईमानदारी पूर्वक पढ़ना ही है। तो अब हम मिलेंगे कल वाली क्लास में, तारीख सात वाली क्लास में सुबह के छह बजे, जहां पर आप उठते ही आप फिर से मेरे को देखने वाले हो, फिर से मेरे को देखने वाले हो। जैसे ही उठोगे, फोन का स्क्रीन ऑन करोगे, मैं आपको दिख जाऊंगा सुबह के छह बजे वापस से दो अध्यायों का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लेकर। तब तक के लिए आप जो मैंने क्वेश्चन बताया उसको अच्छे से रगड़ कर पढ़ डालो, जबरदस्त तरीके से प्रैक्टिस कर डालो। हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।